होंडा ने अपना Activa 110 का नया मॉडल लॉन्च कर दिया है। तो नया सुनते ही आपके जहन में पहले सवाल ये आ रहा है, क्या इंजन बदल दिया, लुक बदल दिया? तो थोड़ा ठहर जाइए, क्योंकि जो चीज़ बदली है सबसे बड़ी वो है मेरे हाथ में इसकी की। अब इसमें आपको स्मार्ट-key मिलता है। जैसे कार में आपको स्मार्ट-key मिलती थी, वैसे ही अब आपको इस स्कूटर में स्मार्ट-key मिलेगा। तो स्मार्ट-key के साथ मतलब स्मार्ट फंक्शन भी मिलेंगे। इसके अलावा अब ये स्कूटर O B D two norms को पूरा करता है। अब इसको आसान भाषा में समझाऊं तो पहले अगर आपका मैकेनिक जो कमी गाड़ी की खराबी को नहीं पता लगा पाता था, अब वो फंक्शन, वो कंप्यूटर बताएगा कि गाड़ी में क्या खराबी आने वाली है। सही सुना आपने, अब मशीन बताएगी कि गाड़ी में क्या खराबी आई है। तो ये दो बड़े बदलाव जो इस एक्टिवा में किए गए हैं वो उसको आराम से समझाता हूँ। आप देख रहे हैं NBT life और मैं हूँ श्रीधर मिश्रा। तो सबसे बड़ा बदलाव जो किया गया है वो इसमें स्मार्ट-key दे दिया गया है। इसकी खासियत ये बताता हूँ, 10 मीटर दूर अगर आप हैं, देखिए गाड़ी स्कूटर वहाँ है, मैं यहाँ पर हूँ, यहाँ से अगर आप दबाएंगे, अगर पार्किंग में अगर आपको लगता है कि आपका स्कूटर कई सारे हैं, तो ये देखिए पता चल जाएगा कि स्कूटर कहाँ है, फिर दबाया पता चल जाएगा। यानी अगर 20 एक्टिवा रखी हैं तो आप अपनी एक्टिवा को सिर्फ एक बटन से दबा सकते हैं 10 मीटर दूर खड़े होके। इसके अलावा अगर आप सिर्फ 2 मीटर दूर है तो अब आपको इसकी चाबी लगाने की जरूरत ही नहीं है। इसमें देखिए कहीं चाबी ही नहीं दिया है, यानी स्कूटर बिना चाबी के चलेगी, स्मार्ट-key से चलेगी। कैसे चलेगी वो दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये जो नीचे बटन दिया गया है इसको आपको दबाना है। ये देखिए रेड है, रेड से ग्रीन हो गया। ग्रीन का मतलब ये है कि स्कूटर गेट टू रेडी हो गया है, यानी अब आप इस पर बैठिए, मैं कैमरामैन को बोलूँगा आगे आ जाए, हमें कुछ भी नहीं करना है। ये जो इसका नॉब है इसको एक बार हल्का सा दबाना है। दबाने के बाद यहाँ पर देखिए लाइट जल गई। लाइट जलने के बाद अब हमें एक बार एक बार घुमाना है, इसके बाद दूसरी बार घुमाना है। देखिए लाइट भी जल गई। अब ये स्कूटर ऑन हो चुका है। इंजन के किल को ऑन करना है और इसके बाद स्टार्ट किए और लेके स्कूटर चले गए। एक और खासियत बताता हूँ इस स्कूटर की, वो ये है कि अगर आपको डिक्की खोलना है तो यहाँ पर बटन दिया गया है। अब देखिए ये है, इसको जैसे ही दबाया डिक्की खुल गई, और जैसे इसके ऊपर वाले बटन को दबाया ये भी खुल गया। यानी अब आपको कहीं भी की लगाने की जरूरत नहीं है, सीधा ऑटोमेटिक हो गया है सारी चीज़ें। अब आप इस नॉब को यहाँ पर बंद कर दीजिए। तो क्या क्या चीज़ हो गई एक बार फिर से बताता हूँ। 10 मीटर दूर हैं तो आप अपने स्कूटर को लोकेट कर सकते हैं, 2 मीटर पास से खड़े होकर स्कूटर को ऑन कर सकते हैं। एक खासियत और बताता हूँ कि 2 मीटर की दूरी के बाद अगर आप स्कूटर को बंद करना भूल गए तो 2 मीटर जैसे ही आप आएंगे 20 सेकंड बाद स्कूटर ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। यानी अब आपको अगर आप चाबी लगाना भूल गए, बंद करना भूल गए, तो 2 मीटर से जैसे ही आप दूर आपकी ये की जाएगी स्कूटर ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। और अगर इसे लॉक करना है तो लॉक करने के लिए आपको सिर्फ ये बटन दबाना पड़ेगा। ये देखिए कुछ सेकंड के लिए मैं दबा रहा हूँ, ये देखिए रेड हो गया, रेड का मतलब कहानी खत्म हो गई। फिर से वापस अगर ऑन करना है इसको दबाएं, ग्रीन हो गया, ग्रीन का मतलब अब स्कूटर ऑन हो गया है। तो ओवरऑल जो ये सबसे बड़ा ये फीचर लेके आए हैं इसको H-Smart technology कह रहे हैं। दूसरा इस स्कूटर में जो सबसे बड़ा बदलाव हुआ है, ये होंडा का पहला स्कूटर है जो ऑन बोर्ड डायग्नोस्टिक नॉर्म्स के साथ आता है, यानी भारत सरकार ने ये कह दिया है कि एक अप्रैल से O B D two norms के सारे व्हीकल्स होने चाहिए, तो इसमें ओ बी डी टू भी मिलता है। अब आप कहेंगे ओ बी डी टू क्या होता है यार, पता ही नहीं है, कभी सुना भी नहीं है। तो एक बात आप समझ लीजिए कि आप गाड़ी को लेके किसी मैकेनिक के पास जाते हैं, मान लीजिए आप लेकर गए, तो बेसिकली जो खराबी है वो मैकेनिक बता देता है कि देखो ये खराबी, ये खराबी, ये खराबी, लेकिन कुछ खराबी ऐसी भी होती है जो आपको कंप्यूटर बता देगा बहुत जल्दी। ये ओ बी डी टू सबसे पहले कार में आया था, तो कार में क्या होता है कि जैसे फ्यूल इंजेक्शन में कोई प्रॉब्लम आ गई या फिर मैकेनिकली कोई फॉल्ट आ रहा है, टेक्निकली कोई फॉल्ट आ रहा है, तो उसमें एक पोर्ट मिलता है। जैसे आप अपने लैपटॉप में पोर्ट लगाते हैं टाइप सी चार्जर को, तो वैसे ही एक पोर्ट होता है, उसमें डालेंगे तो एक कंप्यूटर आता है, उसमें एक एरर कोड आता है, वो एरर कोड से पता चल जाता है कि चीज़ें ख़राब कहाँ हैं। वो पोर्ट इस स्कूटर में यहाँ पर दिया है बैटरी के पास। आप जैसे ही आ, उसको सर्विस सेंटर पे ले जाएंगे, उसमें वो पोर्ट को लगाएंगे और वो एरर कोड कुछ अगर इसमें खराबी होगी तो आपको पता चल जाएगा कि अच्छा स्कूटर में ये खराबी आ गई है। तो बेसिकली दो जो सबसे बड़े बदलाव हुए हैं, एक तो ये आ गया है और दूसरा O B D two compliant को ये अब फॉलो करती है। इसके अलावा स्कूटर में कुछ बहुत बड़ा बदलाव नहीं किया गया है। आगे अब आपको एलॉय व्हील्स मिलते हैं और यहाँ पर आप H-Smart की बैजिंग मिल जाती है। इसके अलावा स्कूटर में कोई भी बदलाव नहीं किया है, ना लुक में बदलाव किया है, ना इंजन में बदलाव किया है। तो दो जो सबसे बड़े फीचर थे वो बदलाव कर दिया है। ये स्कूटर अब छः कलर ऑप्शन और तीन वेरिएंट में आता है। ये जो फीचर मैंने बताया इसके आपके टॉप वेरिएंट में मिलेगा। इसका जो सबसे बेस वेरिएंट है, स्टैंडर्ड वेरिएंट है, उसकी कीमत है seventy four thousand five hundred thirty six. लेकिन अगर इससे ऊपर आप बढ़ेंगे, मिड वेरिएंट है, उसकी नाम है डीलक्स और उसकी कीमत है seventy seven thousand zero thirty six rupees. और जो ये दो फीचर जो कंपनी लेकर आई है, एक स्मार्ट-key और ये अलॉय व्हील्स मिलेंगे, वो आपको टॉप वेरिएंट मिलेगा, वो स्मार्ट वेरिएंट मिलेगा जिसकी कीमत है eighty thousand five hundred thirty seven.